कक्षा दस के पर्यावरण विज्ञान से हर साल छः नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये बहुत आसान होता है। आप एक बार इस वीडियो को देखोगे मज़ा ही आ जाएगा। तो एमसीक्यूज लिए मैंने सबसे पहले जैव विविधता के विशिष्ट स्थल कौन से होते हैं? तो वन, जंगल होते हैं, है ना। ओजोन परत को सबसे अधिक हानि कौन पहुंचा रहा है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन, सीएफसी जिसे बोलते हैं, वो पहुंचा रहे हैं। एक खाद्य स्तर से दूसरे खाद्य स्तर पर कितनी ऊर्जा का स्थानांतरण होता है? दस प्रतिशत ऊर्जा का स्थानांतरण होता है। वृक्ष पारितंत्र का जीव संख्या का पिरामिड क्या बनाता है? सदैव उल्टा बनाता है। वायुमंडल के उच्च स्तर पर पराबैंगनी विकिरणों के प्रभाव ऑक्सीजन के अणुओं से क्या बनती हैं? ओजोन बनती हैं। निम्नलिखित में से अजैव निम्नीकरणीय पदार्थ कौन सा है? अजैव निम्नीकरण प्लास्टिक, जो मतलब खत्म नहीं होता, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण मित्र व्यवहार कहलाते हैं? बाजार जाते समय सामान के लिए कपड़े का थैला लेके जाना, कार्य समाप्त होने पर लाइट बल्ब कर देना, माता और स्कूटर से विद्यालय छोड़ने के बजाय तुम्हारा विद्यालय तक पैदल जाना। तो ये उपयुक्त जो तीनों कारक हैं तो लिखेंगे ये सभी। जल संग्रह की कुल तकनीक प्रचलन में कौन सी है? हिमाचल प्रदेश में। अमृता देवी विश्नोई राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किया जाता है वनों के विनाश को रोकने के लिए, ठीक है। वनों के दावेदार, ठीक है, किसे कहते हैं? वन विभाग, स्थानीय व्यक्ति, उद्योगपति एवं प्रकृति से संबंधित, तो ये सभी। 1970 में चिपको आंदोलन कहाँ आरंभ हुआ था? गढ़वाल में, ठीक है। टिहरी बांध का निर्माण किस नदी पर हुआ? गंगा नदी पर। जैव विविधता के विशिष्ट स्थल कौन से हैं? वन है। गंगा कार्य सफाई योजना किस वर्ष प्रारंभ हुई थी? उन्नीस सौ पिचासी में। भौम जल संरक्षण के क्या लाभ है? तो ये सब, ये वाष्प बनकर नहीं उड़ता, या निकटवर्ती वनस्पतियों को निरस्त, ये सब समीपवर्ती भूमिगत जल स्रोतों को जल स्तर बढ़ाता है, तो ये सारे रीजन है। जल संग्रहण की खादीन तकनीक का प्रयोग किया जाता है कहाँ पर? राजस्थान में। उत्तर प्रदेश में स्थित प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान क्या है? दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। इंदिरा गांधी नहर से किस राज्य के बड़े क्षेत्र को हरा भरा बनाने में सहायता मिलती है? राजस्थान को। किसी पारिस्थितिक तंत्र में जो जीव उत्पादक द्वारा उत्पादित पर प्रत्यक्ष अथवा परोक्ष रूप से निर्भर करते हैं क्या कहलाते हैं? उपभोक्ता कहलाते हैं। प्रदूषण क्या है? वायु, जल तथा भूमि में उन अवांछित और अत्यधिक पदार्थों का इकट्ठा हो जाना जिनसे प्राकृतिक पर्यावरण में प्रतिकूल परिवर्तन आ जाते हैं, प्रदूषण कहलाता है। इसको आप अपने शब्दों में भी बना के लिख सकते हो। ओजोन अवक्षय के हानिकारक प्रभाव क्या है अथवा सूर्य से आने वाले विकिरण से ओजोन परत पृथ्वी की सुरक्षा कैसे करती है? ओजोन परत के ह्रास से सूर्य के पराबैंगनी विकिरणें अधिक मात्रा में पृथ्वी पर पहुंचने से आंखों तथा प्रतिरक्षी तंत्र को क्षति होती है। इनके अतिरिक्त त्वचा का कैंसर भी ओजोन अवक्षय का दुष्परिणाम है, ठीक है।
ओजोन परत के अपक्षय के लिए कौन सा रसायन मुख्यतः उत्तरदायी है? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन इसके लिए मुख्यतः उत्तरदायी है। पर्यावरण के किन्हीं दो अजैव घटकों के नाम लिखिए, तो वो अजैव घटक हो जाएगा स्थलमंडल, वायुमंडल। वायु प्रदूषण कम करने के लिए किन्हीं दो विधियों के नाम। फैक्ट्रियों में ऊंची चिमनियों का प्रयोग करके, सही तरीके से निर्मित यंत्र और उद्योगों तथा घरों में धुएं रहित, धुआं रहित ईंधनों का प्रयोग करके थोड़ा कम कर सकते हैं। पौधे नाइट्रोजन को किस रूप से ग्रहण करते हैं? पौधे नाइट्रोजन को सरल यौगिकों जैसे नाइट्रेट्स के रूप में ग्रहण करते हैं। अगला क्वेश्चन है, सूर्य से पृथ्वी पर ऊर्जा किस रूप में आती है? तो प्रकाशीय ऊर्जा के रूप में आती है। दो नाइट्रोजन कारी जीवाणु के नाम लिखिए, तो नाइट्रोसोमन्स, ठीक है, ये जीवाणु अमोनिया को नाइट्राइट में बदल देते हैं, और नाइट्रोबैक्टर, ये जीवाणु नाइट्राइट को नाइट्रेट्स में बदल देते हैं। सीएफसी का पूरा नाम क्लोरोफ्लोरोकार्बन। जल प्रदूषण का एक मुख्य कारण औद्योगिक कचरा है, है ना। दो गैसों के नाम बताइए जिनकी वातावरण में उपस्थिति से अम्लीय वर्षा होती है। Carbon dioxide, N O two, S O two, S O three, ये सब है, कोई भी लिख सकते हो। जैव भार से आप क्या समझते हैं? किसी क्षेत्र विशेष में सभी जीवों या किसी एक खास जीव समूह के जीवों का कुल भार जैव भार कहलाता है, जिसे हम बायोमास भी कहते हैं। पर्यावरण के किन्हीं दो अजैव घटकों के नाम लिखिए, तो वायु, प्रकाश पर्यावरण के दो अजैव घटक हैं। अगला क्वेश्चन है, क्या कारण है कि कुछ पदार्थ जैव निम्नीकरण होते हैं और कुछ अजैव निम्नीकरण? देखो, जिन पदार्थों का विभिन्न सूक्ष्म जीवों द्वारा अपघटन हो जाता है, अपघटित सरल पदार्थ जैव भू रासायनिक चक्र में प्रवेश कर जाते हैं, जैव निम्नीकरण पदार्थ कहलाते हैं। इनकी अत्यधिक मात्रा के कारण वातावरण में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, तब इन पदार्थों को सुगमता से अपघटन नहीं होता और ये पदार्थ वातावरण को प्रदूषित करते हैं, जैसे रसोई घर का कचरा, कृषि उत्पादित अपशिष्ट, मल मूत्र, कागज आदि। जिन अब दूसरा, जिन पदार्थों का विभिन्न सूक्ष्म जीव द्वारा अपघटन नहीं हो पाता उन्हें हम अजैव निम्नीकरण पदार्थ कहते हैं। ये पर्यावरण में बहुत अधिक समय तक बने रहते हैं और इसे प्रदूषित करते हैं, जैसे कीटनाशक, पीड़ानाशक, रसायन, प्लास्टिक, ये सब, थर्माकोल। अगला क्वेश्चन है बेटा, खाद्य श्रृंखला क्या है? किसी भी पारिस्थितिक तंत्र में अनेक ऐसे जीव होते हैं जो एक दूसरे को खाकर अपनी आहार संबंधी आवश्यकताओं को पूरी करते हैं। किसी पारिस्थितिक तंत्र में एक जीव द्वारा दूसरे जीव को खाने की क्रमबद्ध प्रक्रिया को खाद्य श्रृंखला कहते हैं। ठीक है, एक क्रमबद्ध तरीके को हम खाद्य श्रृंखला कहते हैं। किसी पारिस्थितिक तंत्र में खाद्य श्रृंखला विभिन्न प्रकार के जीवधारियों का वह क्रम है जिसमें जीवधारी भोज्य एवं भक्षक के रूप में संबंधित रहते हैं। इनमें से होकर हम खाद्य ऊर्जा का प्रवाह एक ही दिशा में होता है। तो हो सके तो इसमें एक चित्र बना दोगे तो बढ़िया रहेगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, आप कचरा निपटान की समस्या कम करने में क्या योगदान कर सकते हैं? किन्हीं दो तरीकों का वर्णन कीजिए।
जैव निम्नीकरणीय और अजैव निम्नीकरणीय कचरे को सर्वप्रथम सड़ा पृथक कर लेना चाहिए। अजैव निम्नीकरण कचरे अपशिष्ट को पुनः चक्रण हेतु फैक्ट्री में भेज देना चाहिए। फिर क्या कर सकते हैं? जैव निम्नीकरण पदार्थों का उपयोग ह्यूमस या खाद बनाने में करके इन पदार्थों का पुनः उपयोग पौधे के माध्यम से किया जा सकता है। पर्यावरण बाजार से सामान लाने के लिए कपड़े के थैले का उपयोग कर सकते हैं हम प्लास्टिक की पन्नी की जगह। दैनिक आवश्यकताओं के लिए ऐसे पदार्थों का उपयोग करना चाहिए जो आज जो जैव निम्नीकरणीय हो, है ना। अगला क्वेश्चन है, परितंत्र में अपघटकों की क्या भूमिका है? देखो, इन्हें प्राकृतिक सफाईकर्ता भी कहते हैं। ये मृत जीवधारियों के शरीर को सड़ा देते हैं, अर्थात अपघटन कर देते हैं। जीवाणु तथा कवक मृत शरीर के जटिल कार्बनिक पदार्थों को सरल पोषक तत्वों में अपघटित कर देते हैं। ये तत्व विभिन्न चक्रों के माध्यम से पुनः जैव जगत में प्रवेश कर जाते हैं। इस प्रकार अपघटक वातावरण के पोषक तत्वों का संतुलन बनाए रखते हैं, वे महत्वपूर्ण भूमिका निर्वाह करते हैं। अपघटक, ठीक है, जो चीज़ों को सड़ाती है, गलाती है, छोटे छोटे टुकड़ों में बांट देती है। हमारे द्वारा उत्पादित अजैव निम्नीकरणीय कचरे से कौन सी समस्या उत्पन्न होती है? तो अजैव निम्नीकरण रसायन खाद्य श्रृंखला के माध्यम से जैविक आवर्धन प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, हानिकारक रसायनों का संचय जीवधारियों के लिए हानिकारक होता है। अजैव निम्नीकरणीय पदार्थों के संचित होने से जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, मृदा प्रदूषण, जलवायु और मृदा के प्रदूषित होने का जीवधारियों पर प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से प्रभाव होता है। अजैव निम्नीकरणीय पदार्थों के कारण पारिस्थितिक असंतुलन उत्पन्न हो जाता है। अजैव निम्नीकरणीय पदार्थ नालियों में संचित होकर जल प्रवाह को रोकते हैं, सीकर को अवरुद्ध कर देते हैं। अजैव निम्नीकरणीय पदार्थों के संचय होने से पदार्थों का पुनः चक्रण प्रभावित हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, अम्लीय वर्षा क्या है? इसके दो हानिकारक प्रभाव लिखे हैं। आप जानते हैं जब वर्षा जल का पीएच मान 5.6 से कम हो जाता है तो उसे अम्लीय वर्षा कहते हैं। वायु में उपस्थित नाइट्रोजन, सल्फर के ऑक्साइड वर्षा के जल के साथ मिलकर क्रमशः नाइट्रिक अम्ल और सल्फ्यूरिक अम्ल बनाते हैं। वर्षा के साथ ये अम्ल भी पृथ्वी पर नीचे आ जाते हैं, इसे हम अम्लीय वर्षा कहते हैं। क्या हानिकारक प्रभाव? इससे मृदा जो होता है बेटा अम्लीय हो जाता है और इस कारण उसकी उर्वरता क्षमता कम हो जाती है। जैसे जो जो ऐतिहासिक स्मारक, भवन, मूर्तियाँ, ये भी आजकल आपने सुना होगा जो ताजमहल उसका रंग भी फीका पड़ने लगा है, तो इसी के कारण। अम्लीय वर्षा घनी आबादी और बड़ी संख्या में फैक्ट्रियों के चारों ओर वाले क्षेत्रों में क्यों होती है? घनी आबादी तथा फैक्ट्रियों के चारों ओर क्षेत्र में वायु को प्रदूषित करने वाले SO2, SO3, CO2, NO3 की मात्रा अत्यधिक होती है। ये गैसें वर्षा जल के साथ मिलकर क्रमशः H2SO4 और HNO3 बनाती है। ये अम्ल वर्षा जल के साथ मिलकर पृथ्वी पर अम्लीय वर्षा करते हैं।
ऊपरी वातावरण में ओजोन कैसे बनती है? सूर्य से आने वाले पराबैंगनी विकिरण आणविक ऑक्सीजन को मुक्त ऑक्सीजन परमाणु में विखंडित कर देते हैं। ठीक है, आणविक ऑक्सीजन से संयुक्त होकर ये ऑक्सीजन परमाणु ओजोन बनाते हैं। देखो ये O2 है, ये यूवी है, ये ऑक्सीजन है। ठीक है, तो फिर एक ऑक्सीजन फिर और एक ऑक्सीजन के दो मोल मिलके हमारे ओजोन बनाएंगे। तो ये चीज़ ज़रूर लिखनी है। क्या होगा यदि हम एक ऐसे पोषी स्तर के सभी जीवों को समाप्त कर दें? एक पोषी स्तर के तुम सारे जीव समाप्त कर दो तो क्या हो सकता है? खाद्य श्रृंखला के सभी पोषी स्तर एक दूसरे से संबंधित होते हैं, एक दूसरे पर निर्भर भी करते हैं। यदि किसी एक पोषी स्तर के सभी जीवों को समाप्त कर दिया जाए तो खाद्य श्रृंखला छिन्न भिन्न हो जाएगी, क्योंकि पारितंत्र में ऊर्जा का प्रवाह रुक जाएगा। विभिन्न पोषी स्तर के जीवधारियों को ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोतों की तलाश करनी पड़ेगी। इससे पारितंत्र के जैविक घटकों की संरचना प्रभावित हो जाएगी। कह रहे पोषी स्तर क्या है? एक आहार श्रृंखला का उदाहरण दीजिए, इसमें पोषी स्तर बताइए। पोषी स्तर क्या होता है? किसी आहार श्रृंखला के विभिन्न स्तरों को पोषी स्तर कहते हैं। आहार श्रृंखला के विभिन्न पोषी स्तर उत्पादक, प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीय उपभोक्ता, तृतीय उपभोक्ता तथा अपघटक हैं। ठीक है, आहार श्रृंखला जैसे घास से कीट, कीट से मेढक, मेढक से सांप, सांप से बाज, ये एक आहार श्रृंखला का उदाहरण आप देख सकते हो। प्रथम पोषी स्तर घास है, यह उत्पादक कहलाती है। यह प्रकाश या सौर ऊर्जा को कार्बनिक भोज्य पदार्थों के रूप में संचित करती है। द्वितीय पोषी स्तर कीट है, यह प्राथमिक शाकाहारी उपभोक्ता है, यह अपना भोजन घास से प्राप्त करता है। तृतीय पोषी स्तर मेढक है, यह द्वितीय मांसाहारी उपभोक्ता है, यह अपना भोजन कीटों से प्राप्त करता है। चतुर्थ पोषी पोषी स्तर सांप है, ये तृतीय मांसाहारी उपभोक्ता है, यह अपना भोजन मेंढक से प्राप्त करता है। और पंचम भोजी स्तर आपका बाज है, यह सर्वोच्च मांसाहारी उपभोक्ता है, यह अपना भोजन सांप से प्राप्त करता है। ठीक है, अब उप उत्पादक और उपभोक्ता में क्या अंतर है ये भी आ सकता है। अब अपना में बदल उत्पादकों में पर्णहरिम होता है, ये भोजन स्वयं आप बनाते हैं, और इनमें पर्णहरिम नहीं होता है, भोजन प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से पौधों से प्राप्त करते हैं। जैसे कि हम उत्पादक सूर्य की विकिरण ऊर्जा को स्थिति ऊर्जा और गतिज ऊर्जा में कार्बनिक में संचित करता है, और उपभोक्ता भोज्य पदार्थों में संचित स्थित ऊर्जा को गतिज ऊर्जा में बदलकर प्रयोग करते हैं। उत्पादक एक ही प्रकार के होते हैं, जैसे हरे पौधे। उपभोक्ता प्रथम, द्वितीय, तृतीय श्रेणी के होते हैं, जैसे जंतु उपभोक्ता, जैसे कि हम। ओजोन क्या है? इसका निर्माण तीन ऑक्सीजन परमाणु से होता है। इसका रासायनिक अणुसूत्र O3 है। यह विषाक्त होती है। पराबैंगनी विकिरण के कारण ऑक्सीजन अणु परमाणु में विखंडित हो जाते हैं। ठीक है, और ऑक्सीजन ऑक्सीजन से संयुक्त होकर ओजोन अणु बनाते हैं। ये चीज़ आपको लिखनी है।
ठीक है, देखो ओजोन वायुमंडल के समताप मंडल में पृथ्वी से लगभग 50 किलोमीटर एक परत के रूप में पाई जाती है। यह सूर्य की पराबैंगनी किरणों को अवशोषित करके पृथ्वी पर आने से रोकती हैं। पराबैंगनी किरणें जीवधारियों के लिए घातक होती हैं, अतः ओजोन परत पर्यावरण की सुरक्षा करती है। अगला क्वेश्चन है, ग्रीन हाउस प्रभाव पर टिप्पणी लिखी है। देखो कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ती सांद्रता सूर्य की किरणें ग्रीन हाउस प्रभाव डालती हैं। आमतौर पर ग्रीन हाउस गैसें जब कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता सामान्य हो तब पृथ्वी का ताप ऊर्जा का संतुलन बनाए रखने के लिए ऊष्मा पृथ्वी से परावर्तित हो जाती है, परंतु कार्बन डाइऑक्साइड की अधिक सांद्रता पृथ्वी से लौटने वाली ऊष्मा को परावर्तित होने से रोकती हैं, जिससे पृथ्वी के तापमान में वृद्धि होने से लगती है और इसी को हम ग्रीन हाउस प्रभाव कहते हैं। ठीक है, और ये और कुछ थोड़ा बहुत कारण है, इसको आप देख सकते हो, पढ़ सकते हो। पारितंत्र बहुत शानदार क्वेश्चन है, क्या समझते हो, प्रमुख घटक बताने। तो किसी स्थान विशेष में पाए जाने वाले जैविक अजैविक घटकों को पारस्परिक संबंधों को सामूहिक रूप से पारितंत्र कहते हैं। सजीव या जैविक घटक समस्त जंतु एवं पौधों जीवमंडल में जैविक घटक के रूप में पाए जाते हैं। जैविक घटक को अग्रलिखित भागों में विभाजित किया जा सकता है, जैसे कि उत्पादक। हरे प्रकाश संश्लेषी पौधे उत्पादक कहलाते हैं। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में पौधे कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल की सहायता से प्रकाश एवं पर्णहरिम की उपस्थिति में ग्लूकोज का निर्माण करते हैं और ग्लूकोज अन्य भोज्य पदार्थों, प्रोटीन, मंड, वसा में परिवर्तित हो जाता है, जिसको जंतु भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं। और ये आप लिख सकते हो, ये प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया है। Six C O two plus twelve S two O, C six S twelve O six plus six O two plus six S two O. ठीक है, फिर आपका तो उपभोक्ता कंज्यूमर्स, जंतु पौधे द्वारा बनाए गए भोजन पर आश्रित रहते हैं, इसलिए जंतुओं को उपभोक्ता कहते हैं। कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, वसा, विटामिन तथा खनिज तत्व हमारे भोजन के अवयव हैं, जो अनाज, बीज, फल, सब्जी आदि से प्राप्त होते हैं। इसमें अब आ जाता है प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता, द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ता, तृतीय श्रेणी के उपभोक्ता। जैसे थोड़ी देर पहले हमने बताया था, प्रथम श्रेणी में ये शाकाहारी होते हैं, जैसे कि टिड्डा, चूहा, हिरन, भैंस, गाय, खरगोश, बकरी, है ना। द्वितीय श्रेणी में ये मांसाहारी होते हैं, ये प्राथमिक उपभोक्ता या शाकाहारी प्राणियों का शिकार करते हैं, जैसे कि सांप, मेंढक, गिरगिट, छिपकली, है ना। तृतीय श्रेणी के उपभोक्ता क्या होता है, इसमें द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ता पर आश्रित होते हैं, जैसे कि सर्प मेंढक का शिकार करती है, है ना। फिर आता है अपघटनकर्ता या अपघटक। ये जीव मंडल के सूक्ष्म जीव हैं, जैसे जीवाणु या कवक। ये उत्पादक तथा उपभोक्ताओं के मृत शरीर को सरल यौगिकों में अपघटित कर देते हैं।
निर्जीव या अजैविक घटक, इसके अंतर्गत निर्जीव वातावरण आता है जो विभिन्न जैविक घटकों का नियंत्रण करता है। और अकार्बनिक, इसके अंतर्गत पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस, लोहा, ये सब आते हैं। कार्बनिक, इनमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, ये सब आते हैं। ये मृतक जंतुओं एवं पौधों के शरीर से प्राप्त होते हैं। अकार्बनिक एवं कार्बनिक भाग मिलकर निर्जीव वातावरण का निर्माण करते हैं हमेशा। विभिन्न प्राकृतिक संसाधन कौन से हैं? मृदा, जल, वायु, वन्य जीव, कोयला, पेट्रोलियम, ये सब हमारे क्या हैं? प्राकृतिक संसाधन है। एक संसाधन के रूप में वन का क्या महत्व है? जंगल का क्या महत्व है? वन एक ऐसा संसाधन के रूप में अत्यंत महत्व है। यह अनेक जीव जंतुओं का वास स्थान होता है जहाँ पर रहते हैं। इससे स्थानीय लोगों की अनेक दैनिक आवश्यकताएं पूर्ण होती हैं और वनों से पर्यावरण भी संतुलित बना रहता है। किन्हीं दो वन उत्पाद आधारित उद्योगों के नाम बताइए। प्लाईवुड उद्योग, बीड़ी उद्योग में तेंदू पत्ता, यह हमें वन से ही मिलता है। राष्ट्रीय उद्यानों में पशुओं को चराना किस प्रकार हानिकारक है? राष्ट्रीय उद्यान में पशुओं को चराने से मिट्टी उखड़ जाती है, घास आदि कुचल जाती है, इससे मृदा अपरदन होने लगता है, इससे राष्ट्रीय उद्यान को क्षति पहुंचती है। वे कौन से कारक हैं जो हमारे जंगलों को नष्ट कर रहे हैं? हमारे देश की बढ़ती जनसंख्या, पालतू पशुओं द्वारा अतिचारण, ईंधन, इमारती लकड़ी की बढ़ती खपत, इन सभी के कारण हमारे जंगलों को हो रहा है। आंधी तूफान के समय वृक्षों की शाखाओं और पत्तियों के रगड़ के कारण, तड़ित विद्युत के कारण वनों को आग लग जाती है। ठीक है, आग जंगलों का मुख्य शत्रु है, इसके कारण जंगलों की अपूर्णीय क्षति होती है। ठीक है, सबसे ज़्यादा क्षति होती है आग लगने से। हमें वन एवं वन्य जीवन का संरक्षण क्यों करना चाहिए? मनुष्य के सुख, संपन्नता और विकास में वन एवं वन्य जीवों का महत्वपूर्ण स्थान है, अतः आवश्यक है कि इनका संरक्षण किया जाए। वन्य प्रजातियों को विलुप्त और नष्ट होने से बचाना अति आवश्यक है। जैव विकास प्रक्रिया के अंतर्गत प्रजातियों का विलुप्त होना एक सामान्य प्रक्रिया है। पुरानी प्रजातियां विलुप्त होती रहती हैं, इनके स्थान पर नई प्रजातियां विकसित होती रहती हैं। लेकिन वर्तमान समय में मानव के औद्योगिक और सामाजिक विकास के कारण प्रजातियों के विलुप्त होने की प्रक्रिया असामान्य रूप से तेजी में तेजी आ गई है। इसका प्रमुख कारण प्राकृतिक संसाधनों का अत्यधिक दोहन है। दोहन समझते हो, उसका उपयोग। अतः वन्य प्रजातियों को विलुप्त होने से बचाने के लिए इनका संरक्षण अति आवश्यक है, जिससे मानव की भावी पीढ़ियां इससे लाभान्वित होती रहें। संरक्षण के क्या उद्देश्य हैं? वन्य जीवधारियां और पादप पारितंत्र संतुलन बनाए रखें। संरक्षण द्वारा जीवधारियों की विविधता एवं आनुवंशिक पदार्थों को सुरक्षित रखने के लिए रखा जा सके। जैव विकास के लिए अधिक जीन राशि उपलब्ध कराने हेतु जीन बैंक के रूप में वन्य जातियों को सुरक्षित रखने के लिए, जिससे रोग प्रतिरोधी अधिक सहनशील एवं उन्नत प्रजातियों का विकास किया जा सके। अज्ञात उपयोगिताओं के लिए भी वन्य जीवों का संरक्षण आवश्यक है। मानव खाद्य पदार्थों और अनेक उद्योगों के लिए वन्य पादप जंतुओं पर निर्भर करता है। अकेले व्यक्ति के रूप में आप विभिन्न प्राकृतिक उत्पादों की खपत कम करने के लिए क्या कर सकते हो? हमें खाद्य पदार्थों का अपव्यय नहीं करना चाहिए। घर में प्रतिदिन उतना ही भोजन तैयार किया जाना चाहिए जिसका उपयोग किया जा सके। पाइपलाइन और टपकते वाले नाले की मरम्मत कराकर जल की बचत करने की आवश्यकता है। अनावश्यक बल्ब पंखों को कभी नहीं चलाना चाहिए। बल्ब के स्थान पर एलईडी का प्रयोग करना चाहिए। छोटी छोटी दूरियां तय करने के लिए हमें चल के जाना चाहिए, ना कि स्कूटी वगैरह ये सब चलाना चाहिए। तो यही सब लिख रखा है, आप पढ़ सकते हैं। वन प्रबंधन के क्षेत्र में चिपको आंदोलन की भूमिका का उल्लेख कीजिए। तो बेटा वन के समीपवर्ती एवं वन क्षेत्र में रहने वाले स्थानीय व्यक्ति, सरकार द्वारा स्थापित वन्य विभाग एवं संबंधित अधिकारीगण, वन्य जीवन एवं प्रकृति प्रेमी व्यक्तियों द्वारा संचालित सामाजिक सेवा संस्थान और उद्योगपति, ये प्रभावित हो गए थे। गंगा सफाई योजना का वर्णन करना है आपको। तो प्राकृतिक संसाधनों को अविवेकपूर्ण दोहन से अनेक समस्या उत्पन्न हो गई हैं। इसके लिए सामाजिक जागरूकता लाना अनिवार्य है। गंगा सफाई योजना इसी दिशा में किया गया एक प्रयत्न है। जीवनदायिनी गंगा को प्रदूषण मुक्त कराने के लिए यह योजना सन उन्नीस सौ पचासी में प्रारंभ की गई थी। करोड़ों की यह योजना गंगा जल की गुणवत्ता को बनाए रखने के लिए प्रारंभ हुई। गंगा हिमालय में स्थित अपने उद्गम गंगोत्री से बंगाल की खाड़ी में गंगा सागर तक ढाई हजार किलोमीटर तक यात्रा करती है। इसके किनारे स्थित उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल के सौ से अधिक नगरों का औद्योगिक कचरा इस पे मिलता जाता है। इसके फलस्वरूप इसका स्वरूप नाले के समान हो गया है। इसमें अतिरिक्त इसमें प्रचुर मात्रा में अपमार्जक मतलब डिटर्जेंट, बाहित मल, मृत शवों का प्रवाह, मृत व्यक्तियों की राख आदि प्रवाहित किए जाते रहते हैं। इसके कारण इसका जल विषाक्त होने लगा है। विषाक्त जल के कारण अत्यधिक संख्या में मछलियां तथा अन्य जलीय जीव मर रहे हैं। गंगा के जल को इस प्रदूषण से मुक्त करना ही गंगा सफाई योजना है। ठीक है। कोलीफॉर्म जीवाणु एक का एक वर्ग है जो मानव की आंत में पाया जाता है। गंगा जल में इसकी उपस्थिति से जल प्रदूषण का स्तर प्रदर्शित होता है। गंगा सफाई योजना गंगा नदी और इसके जल को संदूषित होने से बचाने के लिए प्रारंभ की गई है। तो आशा करता हूँ ये जो चौदह, पंद्रह, सोलह चैप्टर के जो कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बार बार एग्जाम में आते हैं वो मैंने आपको बताए हैं और आपने अच्छे से समझा होगा। बहुत आसान चैप्टर्स हैं और यही क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं, तो इसको ज़रूर अच्छे से पढ़ लीजिएगा।